WWE Friday Night SmackDown आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाला है, मतलब कल सुबह आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ कि भाई John Cena और केविन ओवेंस का मैच जो कि Roman Reigns और Sami Zayn के साथ हो रहा है, तो इसको किसको जीतना चाहिए। ये वाला वीडियो प्रिडिक्शन वीडियो नहीं है, प्रिडिक्शन वीडियो मैंने पहले ही बना दिया है। ये मेरे ओपिनियंस है कि मैं कौन से सुपरस्टार को जीतते हुए देखना चाहता हूं और उसके पीछे का रीज़न मैं बताऊंगा। अब देखो, सबसे पहली बात तो एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर भाई, बहुत ही बेहतरीन ये वाला साल रहा है 2022 का, मतलब 2022 का साल मेरे को बहुत ही अच्छे तरीके से याद रहेगा। कोविड में कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हुई, 2021 में भी फिर दोबारा लॉकडाउन लगा था। अब मैं नहीं चाहता कि भाई 2023 में दोबारा फिर लॉकडाउन आए। भाई बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि कोविड आएगा, भाई चाइना की ऐसी की तैसी। लेकिन चलो मैं WWE की बात करने वाला हूं। यहां पर Roman Reigns versus John Cena का मैच आपको देखने को मिलेगा। अब देखो 2022 में केवल एक ही तड़का लगना बाकी था भाई, John Cena का एक मैच देखने को मिल जाए, और यहाँ पे देखने को मिल भी गया। मतलब मैं तो ऐसा चाहता हूँ कि भाई अगर इंडिया में दो दिन पीछे चलता ना फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन, तो यहाँ पे एक जनवरी को देखने को मिल जाता, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। क्या काश थोड़ा सा मतलब और बड़ा प्लेनेट होता यार, तो टाइम मैनेजमेंट थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा होता, तो दो दिन का गैप हमको देखने को मिलता, तो, तो हम नए साल में इस मैच को देखते हैं। लेकिन खैर छोड़ो उसको। अब यहाँ पे देखो, मेरे को ऐसा लगता है, मेरा ऐसा मानना है कि भाई John Cena और केविन ओवेंस को ये वाला मैच जीतना चाहिए। अब उसका सबसे बड़ा एक रीजन है कि भाई John Cena, देखो 2017 में ना Roman Reigns ने John Cena को हराया था, आपको शायद तक याद होगा जब Roman Reigns the big dog हुआ करते थे। तो I think मेरे को जितना याद आ रहा है कि शायद तक बैकलैश में एक मैच हुआ था शायद तक, अथवा किसी और दूसरे पेपर व्यू में हुआ था, मेरे को पेपर व्यू अच्छे से याद नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ देखो 2017 में Roman Reigns ने John Cena को ये वाला मैच हराया था वन ऑन वन, और फिर उसी टाइम से भाई John Cena का डाउनफॉल शुरू हुआ। अब देखो 2017 के बाद से ना John Cena ने केवल दो मैचेस जीते, वो है मिस वाला मैच जो कि उन्होंने John Cena और Nikki Bella versus Miz and Maryse वाला जो मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, वो वाला बस मैच John Cena ने जीता था। उसके बाद फिर against Triple H I think 2018 में जीता था। उसके बाद से भाई John Cena ने जितने भी सारे मैचेस लड़े हैं John Cena ने सब में हार हासिल की है। अब देखो John Cena के साथ हमेशा से ही ऐसा रहा है, बहुत सारे लोग John Cena को ओवररेटेड मानते हैं। हाँ भाई ओवररेटेड थे, मतलब उनका विन विन लॉस परसेंटेज अगर आप देखोगे ना भाई, ब्रॉक लेसनर के साथ John Cena ने पांच मैचेस दिए हैं, जिसमें से केवल एक मैच John Cena ने जीता है, वो है एक्सट्रीम रूल्स वाला मैच। अब लेकिन वो एक मैच John Cena ने जीता तो भाई उसका हाइप कितना ज़्यादा है, भाई लोग पुराने मैचेस की बात ही नहीं करते। मतलब 2003 में दो मैचेस हुए थे John Cena के ब्रॉक लेसनर के साथ, और 2002 में भी एक मैच हुआ था। और अगर आप ओवरऑल टोटल देखोगे तो भाई ब्रॉक लेसनर ने चार बार आ रहा है, John Cena ने केवल एक बार आ रहा है। लेकिन देखो, लेकिन John Cena का स्टारडम इतना बेहतरीन है, इतने तरीके से John Cena ने एक मैच जीतने के बाद भी अपनी रेपुटेशन बचा ली, तो भाई मैं तो बोलता हूँ कि भाई गजब के रेफलर हैं। लेकिन यहाँ पे देखो जब चार साल में इतने सारे मैचेस हारे ना John Cena ने, अब यहाँ पे डिजिटल मीडिया आ गया भाई, सोशल मीडिया आ गया है। एक मैच अगर आप हारते हो तो इतने सारे यूट्यूबर्स हैं, इतने सारे रिव्यूज चैनल्स हैं, तो इतने सारे मैचेस के रिव्यू होते हैं, तो यहाँ पे कंप्लेन वगैरह बहुत होते हैं। और मैं चाहता हूँ कि भाई John Cena जीते। देखो मतलब Roman Reigns अगर इस साल को हार के ख़त्म करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई भी एक दरवाज़ा अगर बंद हो रहा है तो एक नई अपॉर्चुनिटीज़ लेके आता है। और Roman Reigns के अपॉर्चुनिटीज़ की अगर बात करूं, उनके पास कुछ बचा ही नहीं है करने को। मतलब देखो इसमें ब्लड लाइन में आधे से ज़्यादा सुपरस्टार्स भरे हुए हैं और बाकी के जो सुपरस्टार्स हैं उन्होंने सबको रोमन रेंस ने हरा दिया। तो यहाँ पे अब रोमन रेंस के पास कुछ है नहीं, कोडी रोड्स रैंडी ऑर्टन आने नहीं वाले। फिर आप वही बोलोगे कि यार हर वीडियो में वही पुरानी बातें करने लग जाते हो। तो यहाँ पे देखो, अगर ये वाला मैच रोमन रेंस हारते हैं ना तो कुछ ना कुछ तो आपको अच्छा देखने को मिलेगा। मैं John Cena के पर्सपेक्टिव से नहीं बोल रहा हूँ। देखो John Cena अगर ये वाला मैच जीतते हैं हारते हैं, उसके बाद सीधे वो शायद तक रेसलमेनिया में आएंगे दोबारा से अथवा रॉयल रंबल में आने वाले हैं। तो John Cena तो रेगुलर सुपरस्टार है नहीं भाई, तो वो एक मैच लड़ने के बाद सीधे मूवीज बनाने के लिए चले जाएंगे। लेकिन रोमन रेंस तो यहाँ पे जरूर रहेंगे। अब देखो अगर रोमन रेंस बलि का बकरा नहीं बनते हैं तो भाई सेमी ज़ेन ही हार जाए मैच, मतलब केविन ओवेंस और सेमी ज़ेन की भी तो स्टोरी लाइन चल रही है। तो इमेजिन करो कि भाई केविन ओवेंस और सेमी ज़ेन का अगर आपको बेहतरीन मैच अगर रॉयल रंबल अथवा रेसलमेनिया में देखने को मिले तो क्या ही रेसलिंग का कंटेंट कितना अच्छा होगा। मतलब केवल बात रोमन रेंस और John Cena की नहीं है। तो यहाँ पे कुछ ओवरऑल ऐसी चीज़ें हैं जिससे मेरे को लगता है कि भाई बहुत सारे एंगल्स और बहुत सारे पर्सपेक्टिव खुल खुल जाएंगे अगर John Cena और केविन ओवेंस ये वाला मैच जीतते हैं तो। और फिर देखो केविन ओवेंस को भी मैं जीतते हुए देखना चाहता हूँ भाई, मेरे को तो यूनिवर्सल चैंपियनशिप वाले डेज याद आ जाते हैं जब प्रोमो में John Cena ने कहा था ना कि भाई मेरे ओल्ड फ्रेंड ने मेरे को <laughs> मैसेज किया, तो मैंने कहा किस बात का मैसेज भाई और किस बात का ओल्ड फ्रेंड, इसी आदमी ने तो तुमको तीन बार पावर बॉम्ब दिया था मनी इन द बैंक में और क्या ही भयानक बना के पीटा था उसको। तो भाई जॉ तो भाई केविन ओवेंस तो एकदम बेहतरीन हील हुआ करते थे, लेकिन देखो टाइम चेंज हो गया। एक समय वो टॉप सुपरस्टार थे, आज की डेट में वो चैंपियनशिप के आसपास भी नहीं दिखते हैं। तो हाँ कुछ इस तरीके से भाई अगर केविन ओवेंस जीतते हैं ना, मैं तो चाहता हूँ कि John Cena पिन भी नहीं करे। केविन ओवेंस अगर सेमी ज़ेन को हराते हैं ना तो John Cena साइड में ही होकर निकल भी जाते हैं अगर स्टोरी लाइन में उनको इन्वॉल्व नहीं करना है डब्ल्यू डब्ल्यू ई को। तो कुछ इतने बेहतरीन तरीके से इस मैच को रख सकती है डब्ल्यू डब्ल्यू ई। और ये थे मेरे कुछ ओपिनियंस, कमेंट करके आप बता सकते हो आपको कैसा लगता है। अगर वीडियो में अगर आप पूरा देखने के अगर अगर ये वीडियो अगर आप एंड तक देखने आ गए तो भाई आप लेजेंड हो, और सबसे बड़ी बात मेरे लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। और अगर आप बीच में छोड़ के जा रहे हो तो फिर मैं क्या ही बोलूँ। चलो खैर, happy new year and have a nice day.